जय हिंद दोस्तों, Udcra में आपका स्वागत है। दोस्तों अभी हम बात करेंगे आयरलैंड और साउथ अफ्रीका के बीच में होने वाले अगले ओडीआई मैच की। दोस्तों जैसे कि आपने देखा पिछला ओडीआई मैच बहुत तगड़ा गया और हमारी टीम का प्रदर्शन तो उससे भी तगड़ा गया। और दोस्तों जो आप लोगों की एक स्पेशल डिमांड थी वो भी पूरी कर दी गई है। आप लोगों ने कहा था कि सर हमें Grand league की एक बेहतरीन वीडियो डाल के दीजिए, जैसे आपने पिछली बार वीडियो बनाई थी जिसपे 84,000 लाइक्स आए थे और 30 लाख व्यू आए थे दोस्तों। तो मैं चाहता हूं कि ये वीडियो उसका भी रिकॉर्ड तोड़े। यहाँ पे 1 लाख, पिछली बार मुझे था कि 1 लाख लाइक आए, लेकिन वहाँ पे मुझे लगता है 85,000 लाइक आए, केवल 15,000 लाइक पेंडिंग थे। तो यहाँ मैं चाहता हूँ कि 1 लाख लाइक्स ये वीडियो जाए दोस्तों। तो मैं चाहता हूँ खुल दिल खोल के आप लाइक कीजिए। इस वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और मेरे टेलीग्राम चैनल पे भी मिल जाएगा। मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक भी आपको नीचे यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा दोस्तों। और एक बात, अगर अभी तक आप लोग हमारी फैमिली के साथ नहीं जुड़े तो जल्दी से ये सब्सक्राइब वाला बटन दबा दीजिए और जैसे ही ये बेल आइकन आपको दिखे ऑल पे क्लिक कर देना, जिससे होगा क्या, जैसे ही मैं अपनी अगली प्राइम वीडियोस अपलोड करूंगा उसका लिंक आपको नोटिफिकेशन टैब में मिल जाएगा और आप सबसे पहले मेरी वीडियो का लुत्फ़ उठा सकेंगे। टेलीग्राम का लिंक दोस्तों टाइटल पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे आपको मिल जाएगा। यहीं पे आपको वीडियो का भी लिंक मिल जाएगा दोस्तों। अगर आप ऑलरेडी टेलीग्राम यूज़ करते हैं तो आपको कैसे ज्वाइन करना है दोस्तों, तो आपको टेलीग्राम ओपन करना है। ये देखिए टेलीग्राम ओपन करके आपको यहाँ पे जाना है, यहाँ पे लिखना है at the rate U D C R A. जैसे ही आप लोग Udcra लिखेंगे, 95,000 से ऊपर जिसके सब्सक्राइबर्स हैं वो वाला चैनल आपको ज्वाइन करना है। नीचे कुछ फेक चैनल्स हैं दोस्तों जो मेरे नाम का फ़ायदा उठा रहे हैं, इन्हें ज्वाइन नहीं करना। मैं फिर बता दूं दोस्तों, मैं किसी से भी किसी भी तरीके से अपने यूज़र से एक भी रुपया नहीं लेता। मेरा टेलीग्राम चैनल भी फ्री है, मेरा यूट्यूब चैनल भी फ्री है। आप डायरेक्टली यहाँ पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे म्यूट की जगह आपको ज्वाइन दिखेगा, ज्वाइन कर लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, ये देखो वीडियो का लिंक पड़ा है नीचे डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगा। तो चलिए अब इसे भी क्लियर करते हैं, डायरेक्टली देखते हैं दोस्तों पिछले मैच में क्या घटा। आपको पता है हमारी टीम फुल स्टैट्स के बेस पे बनती है, स्टैट्स फेल होते हैं तो हमारी टीम फेल होती है, जो 10 में से केवल एक बार होता है दोस्तों। बाकी हमेशा स्टैट्स फॉलो करते हैं हम और हम बढ़िया सक्सेस भी पाते हैं। तो पहला मैच बहुत तगड़ा गया, लेकिन बारिश ने सब सत्यानाश कर दिया। ठीक है दोस्तों, इसीलिए आपने देखा होगा मैंने बताया भी नहीं कि मेरी टीम का प्रदर्शन बढ़िया कितना मैं वन किया। क्यों? क्योंकि मैच ही पूरा नहीं हुआ, जाहिर सी बात है, ठीक है। अब कुछ लोग ये सोच के चुप कर जाएंगे कि यार स्टर्लिंग तो चला नहीं, चलो छोड़ो, उसे लेने की ज़रूरत नहीं है। वो बहुत बड़ी गलती करेंगे। क्यों? क्योंकि इस साल स्टर्लिंग ने ना लगभग सत्तर पचहत्तर की औसत से रन बनाए हैं और एक मैच में बंदा नहीं चला तो क्या बाहर कर देंगे? बहुत गलत बात है। स्टर्लिंग आपका कैप्टन भी रह सकता है दोस्तों, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मार्क अडायर दूसरे बड़े प्लेयर है जो खेलेंगे। क्यों? ये बॉलिंग भी करेगा बंदा, ये बैटिंग भी करेगा बंदा। एंडी बेलबरिन टीम के कैप्टन और बहुत तगड़े प्लेयर है। पोर्टरफील्ड को मैं फिर भी कहूँगा लेना चाहो तो ले लो, दोनों में से किसी एक बंदे को लेना, या पोर्टरफील्ड या एंडी बेलबरिन, कोई भी एक बंदा आपको लेना है। क्यों? क्योंकि ट्रैक्टर हम ज़रूर लेंगे, ट्रैक्टर तगड़ा प्लेयर है, ठीक है। अगर साउथ अफ्रीकन टीम में आप फेवर नहीं, फेवर में टीम नहीं बनाना चाहते तो बात अलग है, ठीक है। अदरवाइज रबाडा, सब लोग हैरान थे कि छः ओवर सात ओवर डाल दिए, कोई विकेट नहीं मिला। ये देख लीजिए दोस्तों, रबाडा वो प्लेयर है जो कभी भी कुछ भी करके जा सकता है। उसके बाद अपना फेकलुकवायो को एक विकेट ज़रूर मिला, लेकिन दोस्तों फेकलुकवायो एक तरीके से आप लगा लीजिए एज ए बॉलर ही आपको लेना पड़ेगा। बैटिंग तो इनकी मुझे लगता नहीं इन, इन, इनके तक बात पहुंचेगी, ठीक है। तो ज़्यादा कुछ तो हमारे पास भी नहीं है देखने के लिए, है ना। तो डायरेक्टली चलते हैं दोस्तों टीम बनाने। ड्रीम इलेवन पे टीम बनेगी। बैट बॉल अभी अपना सर्वर अपग्रेड कर रहा है तो उसकी जगह पे फैंटाफिट पे टीम बनेगी दोस्तों। बैट बॉल का सर्वर अपग्रेड मुझे लगता है आज पूरा हो जाना चाहिए, काफ़ी एक मुझे लगता है फिर फास्ट हो जाएगा ऐप उनका। तो अरे फ्री की लीग पड़ी है दोस्तों, फैंटाफिट ज्वाइन कीजिए दोस्तों, फ्री की लीग है। लिंक आपको अपना टेलीग्राम पे मिल जाएगा फैंटाफिट का। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, दोनों ऐप्स ओपन करेंगे तो एक देखिए लॉर्कन टकर, डीकॉक रेस्ट पे थे क्या? एक मिनट, डीकॉक नहीं खेल रहे। तो डीकॉक को दोस्तों रेस्ट दी गई थी, लेकिन मुझे लगता नहीं कि दूसरे मैच में रेस्ट मिलेगी इन्हें। देखें जरा क्या किसी ऐप ने प्रीव्यू डाला है इनका। बैक करेंगे, आयरलैंड वर्सेस साउथ अफ्रीका, जी हाँ डल चुका है preview. The conditions are, pitch report की बात करें, the conditions are expected to be cloudy and windy with the responsibility of possibility of rain not being ruled out. It is expected to remain similar to the conditions. Oh ho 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 ho, but hopefully बारिश के चांस तो है, लेकिन हो सकता है मैच पूरा हो जाए, ठीक है। तो जो भी टीम टॉस जीतेगी वो पहले बॉलिंग करेगी, क्यों? क्योंकि बारिश का पता नहीं दोस्तों, ठीक है। प्लेइंग इलेवन लगभग सेम है, with a fairly good performance in rain affected game, host are unlikely to change their team, ठीक है। ये अपनी टीम सेम रखेंगे। बैटिंग इनकी टेस्ट ही नहीं हुई तो हो सकता है ये तो कोई चेंज करे ही ना, तो टीम सेम रह सकती है। महाराज को चेंज कर सकते हैं केवल एक, क्योंकि उनकी धुलाई हो गई थी, बाकी मुझे लगता नहीं ये लोग कोई चेंज करना चाहेंगे, ठीक है। तो एक तरीके से टीम आप थोड़ा सा माइंड लगा के बनाएंगे तो आपको पता लगेगा दोस्तों। यहाँ पे डीकॉक तो आप खेलेंगे नहीं, टकर एकमात्र ऑप्शन है। क्यों? क्योंकि और कोई बंदा ऊपर बैटिंग करनी नहीं आना, वरने काफ़ी नीचे बैटिंग करने आएंगे। अगर आपने चेक किया होगा, यहाँ पे लिखा ही होगा कौन से नंबर पे आ रहे हैं। ये देखिए one two three four fifth, fifth number पे वरने आ रहे हैं, लेकिन वरने बैट्समैन बहुत तगड़े हैं, एक बात मैं आपको बता दूं, ठीक है। तो अगर आपको वरने लेने हैं ना तो आप टक्कर नहीं ले सकते। बैटिंग ऑर्डर इनका भी नीचे ही है, ठीक है, इनका भी कोई खास ऊपर बैटिंग ऑर्डर नहीं है। तो अब स्टर्लिंग तो मैं ज़रूर लूँगा, लोग उसे लेना नहीं चाहते, लेकिन Udcra अपनी टीम में ज़रूर रखें, क्योंकि हमें पता है प्लेयर बहुत तगड़ा है। डसन, कुछ प्लेयर्स हैं जिनको हम छोड़ नहीं सकते, उनमें नाम डसन का आता है दोस्तों। अब मार्क अडायर, मैंने कहा था प्लेयर बहुत तगड़ा है, मार्क अडायर को हम लेंगे क्योंकि बॉलिंग भी बहुत तगड़ी कर रहा है बंदा। रबाडा लेना पड़ेगा दोस्तों, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, बहुत तगड़ी फॉर्म में चल रहे हैं रबाडा। उसके बाद बताइए दोस्तों अगला प्लेयर कौन सा रहेगा? एदन मार्करम, ओपनिंग क्रम का प्लेयर हम नहीं छोड़ सकते। एंडी बेलबरीन या पोर्टरफील्ड में से एक लेना है, लेकिन ट्रैक्टर ज़रूर लेना है। ट्रैक्टर हम ले चुके हैं दोस्तों, ये देखिए एक बैट्समैन, दो बैट्समैन, तीसरा हमने एक और लेना ही लेना है इनका, तो एंडी बेलबरीन के साथ जाया जाएगा। अब directly South African bowling lineup पे चलेंगे। साउथ अफ्रीका की तरफ से रबाडा लिया जा चुका है। लुंगी की जगह आप लोग चाहे तो ओपनिंग स्लॉट है, क्लाउडी वेदर है, तो पेसर्स को हेल्प मिलेगी। तो नॉर्किया का, नॉर्किया दिख ही नहीं रहे कहीं, खेले नहीं का पहला मैच।
जी हाँ, तो फेकलुकवायो को ट्राई कर लिया जाएगा फिर, और क्या, जाहिर सी बात है। लेकिन फेकलुकवायो बैटिंग भी करेंगे तो हमारे पास जाने मन मलन को एक मेरा मन था लेने का, मलन या बावूमा। तो उस तरीके से अगर देखते हैं तो फेकलुकवायो की जगह फिर कोई और बंदा हम ले सकते थे। लुंगी जो काफ़ी ओवर कर रहे हैं, लेकिन तबरेज शमसी एक बढ़िया ऑप्शन रह सकती है। ये देखिए हमने बैटिंग काफ़ी हैवी ले ली है दोस्तों, जिसकी वजह से ना हम ऑलराउंडर सेक्शन नहीं ले पा रहे। यहाँ पे फेकलुकवाया और सिमी सिंह दो बढ़िया प्लेयर्स हैं जिन्हें हम ले सकते थे, लेकिन अब पॉसिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि बैट्समैन हम पांच ले चुके हैं दोस्तों। या तो फिर आप बेलबरीन को निकाल दीजिए, वो एक अलग ऑप्शन है, क्योंकि बैटिंग काफ़ी हैवी ले चुके हैं हम। एक बैट्समैन और ज़रूर ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पे अभी जो मौका बचा है वो क्रैग यंग का ही बचा है, क्रैग यंग। उसके बाद आप एक बैट्समैन और ले सकते हो या फिर एक ऑलराउंडर ले सकते हो, है ना। तो फेकलुकवायो हम यहाँ पे लेंगे ज़रूर। ये देखिए, क्यों? क्योंकि साउथ अफ्रीकन फेवर में टीम बन रही है, दैट्स वाई. CVC बताइए दोस्तों, रबाडा, मैं तो रबाडा के साथ ही जाऊंगा। वीसी, वीसी मैं डसन के साथ जाऊंगा। डसन कहाँ पे है? बिल्कुल सेफ जाएंगे दोस्तों, एक बार आप लोग देख लीजिए। बैट बॉल पे तो दोस्तों अभी मुझे लगता है एक्टिवेशन में टाइम लगेगा सर्वर अपग्रेडेशन की, तो आप फैंटाफिट पे खेल सकते हैं। यहाँ पे फ्री की लीग आपको मिल रही है दोस्तों, ये देखिए फ्री। इसका हेड टू हेड भी काफ़ी सस्ते हैं, तो फ़ायदा उठाइए। धन्यवाद दोस्तों।